दोस्तों, आज मैं आपको कोलेस्ट्रॉल के लिए एक supplement बताने जा रहा हूँ। अगर आपका कोलेस्ट्रॉल हाई रहता है और आप इसे कम करने के लिए कोई supplement खाना चाहते हैं तो ये एक अच्छा supplement है कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए। ये जो supplement है इसकी कंपनी का नाम है Mi Labs और इस supplement का नाम है कोलेस्ट्रो कंट्रोल। ये काफ़ी अच्छा supplement है, अमेज़ॉन के ऊपर इसकी रेटिंग बड़ी अच्छी है। इस एक पैक में, एक बॉटल में आपको 60 कैप्सूल मिलेंगे और इस बोतल की कीमत है सात सौ पैंसठ रुपये। और इसकी जो डोज होती है ये आपको एक दिन में दो या तीन कैप्सूल खाने होते हैं। अगर आप देख लीजिए कि आपका कोलेस्ट्रॉल कितना बढ़ा हुआ है, उस हिसाब से आप डिसाइड कर लीजिए कि आपको एक दिन में दो कैप्सूल खाने हैं या तीन खाने हैं। अगर आप दो कैप्सूल खाएंगे तो फिर आप एक कैप्सूल सुबह और एक कैप्सूल शाम को खा सकते हैं। अगर आप तीन खाना चाहते हैं तो सुबह, दोपहर और शाम, इस तरीके से, और खाना खाने के बाद। तो अगर आप एक दिन में दो कैप्सूल खाते हैं तो ये जो आपकी एक बॉटल है ये दो महीने चलेगी। तो इसकी कीमत है सात सौ पैंसठ। तो अगर हम दो महीने का हिसाब लगाएं तो आपको एक महीने की कीमत बनती है तीन सौ बयासी रुपये पचास पैसे। ये एक महीने का खर्चा आपका आएगा। अगर आप तीन खाएंगे तो थोड़ी जल्दी खत्म हो जाएगी। अमेज़ॉन के ऊपर इसकी जो रेटिंग है ये 4.5 है, यानी बहुत ही अच्छी रेटिंग है। अब इसमें डाला क्या क्या गया है वो आपको बता देता हूँ और ये supplement क्या काम करता है। तो ये क्या करता है कि it maintains healthy blood lipid profile, यानी आपका जो लिपिड प्रोफाइल होता है जिसमें आपका टोटल कोलेस्ट्रॉल आ गया, एलडीएल कोलेस्ट्रॉल आ गया, एचडीएल कोलेस्ट्रॉल आ गया, ट्रिग्लिसराइड आ गया, ये इन सबको मैनेज करता है। यानी इससे आपका जो बैड कोलेस्ट्रॉल है वह कम होता है और जो एचडीएल गुड कोलेस्ट्रॉल होता है वह बढ़ता है। दूसरा ये क्या काम करता है कि healthy arteries and prevention of plaque buildup. जो आपकी आर्टरीज हैं, वेन्स हैं, खून की नसें हैं, ये उनको हेल्दी रखता है और उनके अंदर प्लाक को जमने से रोकता है। यानी जो नसों के अंदर फैट जम जाती है जिसकी वजह से नसें बंद हो जाती हैं, ये उस चीज़ को रोकता है। और ये तीसरा काम क्या करता है कि it supports healthy blood pressure. तो यानी इससे ब्लड प्रेशर भी कम होता है। ये तो ऑटोमेटिकली है, अगर कोलेस्ट्रॉल कम हो जाएगा तो ब्लड प्रेशर तो ऑटोमेटिकली कम हो जाएगा। अब इसमें डाला क्या क्या गया है, इसमें एक तो लहसुन का एक्सट्रैक्ट डाला गया है, लहसुन का सत्व निकाल के डाला गया है। इसके अलावा गुग्गल, सोयाबीन और गुडची, ये चार चीज़ें इसमें डाली गई हैं। चारों चीज़ें जो हैं ये आयुर्वेदिक हैं, हर्बल हैं, इनका कोई नुकसान नहीं है। तो इसकी डोज मैंने आपको पहले बता दी है, दो से तीन कैप्सूल डेली आफ्टर फूड। और इसमें एक लाइन लिखी हुई है कि please consult your doctor before consuming, कि एक बार कंज्यूम करने से पहले अपने डॉक्टर से पूछ लें। और do not exceed the recommended dose, जितनी मात्रा बताई गई है उससे ज़्यादा ना खाएं। और इसमें क्या बताया गया है कि ये जो चार चीज़ों का ब्लेंड है, चार चीज़ों का जो कॉम्बिनेशन इसमें डाला गया है, ये क्लिनिकली रिसर्च्ड है, यानी इसके ऊपर रिसर्च की गई है, उसी के बाद ही इसे बनाया गया है, जिसे खाने से कोलेस्ट्रॉल और ट्रिग्लिसराइड्स का लेवल कम होता है।
जो इसमें गुडची है, गुग्गल है और सोयाबीन है, ये जो कोलेस्ट्रॉल का मेटाबॉलिज्म होता है उसे ठीक करता है, यानी कोलेस्ट्रॉल का जो पाचन होता है उसे ठीक करता है। और जो लहसुन है ये क्या करता है कि ये कार्डियोवैस्कुलर कॉम्प्लिकेशंस को पैदा होने से रोकता है, यानी हार्ट की कोई बीमारी को पैदा होने से रोकता है। अब इसमें इन्होंने रिजल्ट बताया है कि जब लैब में इन्होंने इस फार्मूले को एनिमल्स के ऊपर टेस्ट किया तो इसका क्या रिजल्ट सामने आया। तो जब इन्होंने इस दवा को टेस्ट किया तो जो एलडीएल कोलेस्ट्रॉल था, जो कि एक बैड कोलेस्ट्रॉल होता है, वह 29% कम हुआ, और जो एचडीएल होता है, जो कि एक अच्छा कोलेस्ट्रॉल होता है, वह 48.5% बढ़ गया, यानी अप्रॉक्सीमेटली 50% बढ़ गया। तो ये तो एक काफ़ी अच्छा रिजल्ट है, यानी बुरा कोलेस्ट्रॉल 30% कम हुआ और अच्छा कोलेस्ट्रॉल 50% बढ़ गया इसे खाने से। अब इसकी जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है वह है एम आई लैब्स और इसका कंट्री ऑफ ओरिजिन है इंडिया, यानी ये भारत में ही बनी हुई है, इम्पोर्टेड नहीं है। इसमें एक सेफ्टी इंफॉर्मेशन भी है। अगर आप प्रेग्नेंट हैं और अपने बच्चे को दूध पिला रही हैं या आप इम्यूनोसप्रेसिव थेरेपी के ऊपर हैं, कुछ बीमारियां होती हैं जिनमें इम्यूनोसप्रेसिव मेडिसिन दी जाती हैं, यानी इम्यून सिस्टम को दबाने के लिए दवाएं दी जाती हैं। अगर आप इनमें से किसी कैटेगरी में फॉल करते हैं तो आप इसका सेवन डॉक्टर से पूछ कर करें, अन्यथा आप इसका सेवन कर सकते हैं, इसका कोई नुकसान नहीं है क्योंकि इसमें जो चार चीज़ें डाली गई हैं वह सभी आयुर्वेदिक चीज़ें हैं। तो अगर आप इस supplement को खरीदना चाहते हैं तो इसका जो बाय लिंक है वह मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा अमेजॉन का, वहां पर जाकर आप इसका ऑर्डर कर सकते हैं। अगर आपको कोई और supplement चाहिए, कोई और ayurvedic medicine चाहिए, किसी का आपको रिव्यू चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं उसके ऊपर एक वीडियो आपको बना कर दूंगा। बहुत बहुत धन्यवाद।